आज के लेक्चर में हम De Morgan's Theorem पे कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। तो पहले तो हम De Morgan's के दो लॉ रिवाइज करेंगे। De Morgan's का पहला लॉ हमको बताता है, अगर बार के अंदर या इसे बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट के अंदर अगर दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल पे और ऑपरेशन परफॉर्म किया गया है तो ये इक्वल है with the and of the and of that complemented variables. ये पहला लॉ था। दूसरा लॉ हमको क्या बताता है, De Morgan's का दूसरा लॉ बताता है अगर बार के अंदर दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल के ऊपर एंड ऑपरेशन परफॉर्म किया गया है तो ये इक्वल है with the or of the complemented variables. तो ये दो दो लॉज का हम यूज़ करेंगे और कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। तो हमारा पहला एग्जाम्पल है F is equal to A plus B bar dot कुछ नहीं है मतलब डॉट है, C plus D bar whole bar. तो अभी हम यहाँ पे एक, एक प्रिंसिपल फॉलो करेंगे। अगर हमको लाइन को ब्रेक करना है, मतलब बार को अगर ब्रेक करना है तो हम क्या बोलेंगे, break the line and change the sign. मतलब चेंज द साइन मतलब जहाँ पे एंड होगा वहाँ पे और करेंगे और जहाँ पे और साइन था वहाँ पे एंड साइन पुट करेंगे। तो अभी हमको ये बड़ी वाली लाइन जो है बार है वो ब्रेक करना है, तो यहाँ पे एंड साइन था मतलब डॉट था मतलब एंड साइन था, तो इसको क्या करेंगे हम, इसको प्लस कर देंगे और ये लाइन हम यहाँ से ब्रेक कर सकेंगे फिर। तो A plus B bar whole bar plus हमने यहाँ से लाइन ब्रेक की, यहाँ पे एंड था तो और हो जाएगा, तो C plus D bar whole bar. तो इस तरह से ये आ गया। यहाँ पे अगेन हमको ये लाइन ब्रेक करनी है, ए प्लस बी बार के बीच में, ए प्लस बी बार के ऊपर जो बार है वो हम यहाँ पे ब्रेक करेंगे, तो ये प्लस था तो यहाँ पे डॉट आ जाएगा। यहाँ पे भी सी प्लस सेकेंड जो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सी प्लस डी बार के ऊपर बार है तो हमको ये बार भी ब्रेक करना है या लाइन ब्रेक करना है, और यहाँ पे फिर प्लस साइन था तो वो हम डॉट करेंगे, मतलब और था तो एंड करेंगे। तो ए बार यहाँ पे प्लस था डॉट हो जाएगा B double bar. A plus B bar के ऊपर जो बार था वो हमने ब्रेक कर दिया, ये प्लस वैसे के वैसे रहेगा। फिर उसके बाद सी प्लस डी बार का बार हम ब्रेक करेंगे, और था तो एंड हो जाएगा और डी डबल बार आ जाएगा। अगर दो बार, दो टाइम बार होता है तो वो बार कैंसिल हो जाता है, मतलब दो टाइम जो अगर नॉट होता है तो वो नॉट कैंसिल हो जाता है। तो ए बार डॉट बी आएगा Plus C bar dot D. D पे भी दो बार बार था तो वो कैंसिल हो गया। तो ये हमारा आंसर आ गया A bar dot B plus C bar dot D. तो पहला एग्जाम्पल सॉल्व कर लिया, अभी सेकेंड De Morgan's का एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। तो पहले प्रॉब्लम से थोड़ा एक्सप्रेशन बड़ा है पहले एग्जाम्पल से। तो यहाँ पे भी हम वही कंसेप्ट यूज़ करेंगे, break the line and change the sign. तो जो बार है वो हम जहाँ जहाँ पे ब्रेक करेंगे वहाँ पे अगर एंड साइन आता है तो और करेंगे, अगर और साइन होता है तो एंड करेंगे। तो हम हम कहा अभी ए, अभी हम क्या करेंगे, जहाँ जहाँ पे एंड था वहाँ वहाँ पे आ, मतलब ए बी बार के बाद जो बार है, ए बी बार के बाद हम लाइन ब्रेक करेंगे, उसके बाद C D plus E bar F के बाद हम लाइन ब्रेक करेंगे, तो वहाँ पे जहाँ पे एंड था यहाँ पे इन दोनों जगह पे तो और हो जाएगा वो। तो कैसे आ जाएगा, A B double bar plus C D plus E bar F, बाकी का वैसे ही रहेगा बार। यहाँ पे ब्रेक किया हमने, फिर यहाँ पे ब्रेक करेंगे, एंड था और हो जाएगा A B bar plus C C D whole bar है वो। तो इस तरह से हमने उसके ऊपर फिर बार, ये ए बी बार है, ए ए और बी दोनों पे बार है तो ये दोनों पे बार आ जाएगा। तो दो बार बार होता है या दो बार कॉम्प्लीमेंट होता है तो कैंसिल हो जाता है। तो ए बी के ऊपर दो बार बार है वो कैंसिल हो जाएगा। फिर अभी हम क्या करेंगे, सी डी और ई एफ के बीच लाइन है, ऊपर की लाइन, वो ब्रेक करेंगे तो प्लस था तो डॉट हो जाएगा, C D dot E bar F, फिर प्लस। अभी क्या करेंगे, ये प्लस है और है, इसके ऊपर जो लाइन है वो ब्रेक करनी है हमको, तो ये और एंड हो जाएगा। तो A B double bar dot C D double bar. तो अभी हम क्या करेंगे, जहाँ पे ये ये डबल बार है तो ये कैंसिल हो जाएंगे अभी नेक्स्ट स्टेप में, और सी डी सी और डी के ऊपर बार है तो हमको वेरिएबल्स के बार सेपरेट वेरिएबल्स बाहर निकालने हैं। तो हम क्या करेंगे, अभी सी और डी के बीच की लाइन ब्रेक करेंगे और साइन चेंज कर देंगे, एंड था तो और हो जाएगा वो। फिर उसके बाद हम ई ई बार ई और एफ के ऊपर जो ई बार और एफ के ऊपर जो बार है वो ब्रेक करेंगे तो डॉट था तो वो प्लस हो जाएगा।
तो कैसे आ जाएगा? E double bar plus F bar, फिर उसके बाद plus A B double bar, दो बार बार मतलब कैंसिल हो जाएगा बार। फिर सी डी, सी डी के ऊपर भी दो बार बार है तो वो भी कैंसिल हो जाएगा। ये क्या आ गया? ए बी सी डी, मतलब ए बी सी डी चारों वेरिएबल्स के बीच में एंड ऑपरेशन आ गया। तो अभी हम फाइनल एक्सप्रेशन लिखेंगे। तो ए बी प्लस क्या आ जाएगा? C bar plus D bar dot E के ऊपर दो बार बार है तो कैंसिल हो जाएगा, तो E plus F bar plus A B C D. अभी ये था हमारा ये हमारा फाइनल एक्सप्रेशन आ गया, A B plus C bar plus D bar dot E plus F bar plus A B C D. तो अभी हम लास्ट एग्जांपल सॉल्व करेंगे, De Morgan's Theorem रिलेटेड ही है ये। तो यहाँ पे भी जहाँ जहाँ पे लाइन ब्रेक करेंगे वहाँ पे और का एंड हो जाएगा। तो प्लस ए बी बार के बाद हम लाइन ब्रेक करेंगे, उसके बाद ए बार के बाद हम लाइन ब्रेक करेंगे, तो वहाँ वहाँ पे और साइन है तो वो एंड हो जाएगा। तो कैसे आ जाएगा? A B double bar dot A double bar dot A B. तो A B bar, sorry A B bar, तो अभी ए बी, ए बी पे दो बार बार है तो ए बी का बार कैंसिल हो जाएगा, तो ए बी आ जाएगा। फिर उसके बाद ए के ऊपर भी दो बार बार है तो ए का बार भी कैंसिल हो जाएगा और ए आ जाएगा, फिर dot A B whole bar. तो अभी ए डॉट ए क्या होता है? एंड लॉ के हिसाब से हमको एंड लॉ क्या बताता है? ए डॉट ए ए होता है। तो यहाँ पे दो ए थे तो एक ही ए बचेगा, तो ए बी रहेगा सिर्फ, A B dot A B bar आ जाएगा। और हमको एक और एंड लॉ क्या बताता है? ए डॉट ए बार अगर होता है तो वो ज़ीरो आ जाता है। तो यहाँ पे A B dot A B bar है तो ज़ीरो आ जाएगा, तो एफ इक्वल टू ज़ीरो आ गया। तो ये थे कुछ De Morgan's Theorem related examples.